गिर्ट विल्डर्स जो बड़ा मशूर है पाकिस्तान में भी और TLP का खास दोस्त है खालिल लतीफ ने भी उसके उपर फत्वा उसके सर की कीमत लगाई थी जो के खुद मैच फिक्सिंग में पकड़ा गया है जो फार राइट डच पॉलिटीशन है गियर्ट विल्डर्स उन्होंने एलेक्शन जीता है और उनके जो मैनिफेस्टो है वो तो बड़ा खतरनाक है नीदर लैड में जो गिट विल्डर हैं उन्होंने विल्म किया है एलेक्शन को हम एक जराई मुल्क के अवाम मगर इस कौम के पास खाने को रोटी नहीं यह कहते हैं कि मैंने यह जितने भी जिस सुनामी आया है इमिग्रेशन इमिग्रेंट्स का और यह जो अजाइलम है मैं इसको बिल्कुल बंद कर दूँगा लेकिन आज मैं यह एक और बाद बता बताना चाहएं का तालीम मैंने आप से पहले कहता तालीम हो आपका सारी एक इकन्डेशन हर जगा पे दुनिया में जलीलो ख़एर आप हो रहे है हर अप पे हर कंटरी में अपने कंटरी के अंदर भी सिर्फ तालीम ना होने के पूरी दुनिया में इस वकत एक मुसल्मानों की जो बढ़ती हुई शिदत पसंदी है उसके खिलाफ एक रियक्शन आ रहा है पूरी दुनिया में यह एक बड़ा खतरनाक ट्रेंड है बट मगर यह एक प्रिवेलिंग ट्रेंड है यानि यह नहीं के एक ही मुलक में हो रहा है खबर यह है कि वहाँ पर इंडिया में जो सीम है यूपी के उत्रप्रदेश के सीम अदित्यानाथ योगी साहब उन्होंने यह किया है उनकी दरफ से यानि गर्मिन्ट की दरफ से जो हलाल प्रोड़क्ट्स हैं उनके ओपर पबंदी लगा दे गई है एकजिट पॉल में जीत हाशल किये गीट विल्लर्स फ्रीडम पार्टी को सेती सीटे मिली है दूसरी संख्या वाली पार्टी को पचीश सीटे मिली है अब तक एकजिट पॉल में सिर्फ दो सीटों का अंतर था इसलिए यह बहुत खास है ऐसे में पीपीपी के सरकार बनने की उमीद है लेकिन अगर गीट विल्लर्स ने नीदरलेंड के नेतरूत किया तो यह देश और पूरे यूरोप में एक अलग रुख फैदा करेगा तो भी गीट विल्लर को उनके इसलाम इरोधी रुख के कारण जब नुपर शर्मा भारत में पैगंबर मुहमत पर टिपड खाने के लिए भी जाना जाता है यह जो सुनामी आया है इमिग्रेंट्स का और यह जो अजाइलम है मैं इसको बिलकुल बंद कर दूँगा और यह उनका एलेक्शन मैनिफेस्ट हो था और वो तो यह भी कह रहे हैं हम यूर्पीन यूनियन से निकल जाएंगे आप कैसे देखते हैं छे से साथ परसेंट मुसल्मान है निदरलेंड के अंदर आप तो खुद यूर्प में बैटे हुआ हैं उसी मुलक के करीब वट इस यूर माइंड सेट कि यह क्या होने जा रहा है मुसल्मानों के खिलाफ यह जो एक कमपेंड चल रही है कि उनको आने न दिया जाए ऐसा क्या मुसल्मानों ने घल्द किया है कि एक जो फार राइट पॉलिटिशन्स हैं जो के जातार एकॉनिमी और और चीज़ों पर डिसकस करते थे यह एक बड़ा खतरनाक ट्रेंड है बट मंगर यह एक प्रिवेलिंग ट्रेंड है यानि यह एक नहीं कि एक ही मुल्क में हो रहा है देखे जहां मैं रहता हूं स्वीडन में वहाँ पे जो सबसे बड़ी पार्टी नंबर टू है हमारी पार्लिमेंट में वो ओपनली एंटी इंटी मिग्रेशन पार्टी है बेसिकली एंटी मुसलिम पार्टी है उसे कहते हैं स्वीडिश डेमोक्राट्स नोट सोशल डेमोक्राट्स वो तो है ना एक बिल्कुल मुक्तरिफ सोच के मालक हैं ये हैं के स्वीडन फॉर दे स्वीड अब ये विल्डर जो है ये तो सरे फृस्ट पे है उन लोगों को जो ओपनली अंटी मुसलिम है और इसने दफा कहा भी है कि मुसल्मान जो है वो जिडियो क्रिस्टिशन ट्रिडिशन जो है सिवलाइजेशन उसका बिल्किल हिसा नहीं है इनको यहां से निकालना चाहिए उसकी वज़ा से और उसका एक और भी था पॉलिटेशन जो कतल हो गया था गालिबन एक मुरॉकन ने कर दिया था या टुनिशन आई डॉंट नो तो नैदरलेंड्स में यह एक अब जो मैंने भी चेक किया है कि सिक्टी सेवन सीट्स या सेवन्टी सीट्स चाहिए है हकूमत बनाने के लिए इसकी पार्टी को 35, 36, 37 सीटें मिलेंगी तो जी एक खत्रा है कि अकेला यह पार्टी बना लें वो मुम्किन नहीं है इसे कोईलेशन पार्टनर लेने पड़ेंगे तो वहां पे जाहर है जब आप कोईलेशन में आते हैं तो आपके प्रोग्रम को थोड़ा सा आपको उसे कॉंप्रोमाइस भी करना पड़ता है तो बट बट इस इस अवेरी सीरियस थ्रेट और यह इस्लामोफोबिया की देखें इस्लामोफोबिया की दो तिन एक तो है कि वेन यू कम फॉम आउटसाइड किसी भी सुसाइटी में तो लोग एक खास शक की नजर से तो देखते हैं ना कि ये कौन आगया है वज़ा है कि वो बंदा पिछले 20 साल से लगा हुआ है इसलामिजम के बढ़ते हुए डेंजर के खलाफ बोलने पर और हता कि अब 20 साल बाद उसकी पार्टी इलेक्शन्स जीत गई है जी हाँ गिर्थ विल्डर्स की पार्टी ने इलान कर दिया है कि वो नेधरलेंड्स में जीत तो इंडिया में हम देखते हैं कि एक रियक्शन आ रहा है मुसल्मानों की कुछ हरकतें ऐसी हैं मैं इसको justify नहीं कर रहा मेरी भी कुछल से कल बात हुई English Channel पर उस पर भी हमने यह discuss किया कि हाँ यह जो इस्लामिजम का threat है यह असल है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि लोग खुद action लेने लग जाए लेकिन unfortunately वो last step होता है जब हमारे politicians अपने अंदर spine पैदा नहीं करते है अपने अंदर resolve नहीं दिखाते है कि हाँ भी यह problem है हम इस problem के उपर हमें inconvenient थोड़े मुश्किल decisions लेने पड़ेंगे जो west में left ने हथ्यार डाल दिये हमने देखा है कि west में England में अभी मुझारे हुए फलसीन के हवाले से तो जो सफेद farm लोग थे उनके उपर पुलिस का home secretary थी उन्हों ने का कि बरतानिया की पुलिस में two-tier police system है यानि एक गोरों के लिए और एक browns के लिए यानि browns को privilege दिया जाता है और यह पूरा कमो बेश पूरे west में हमें यही नजर आता है कि गोरों के उपर सख्त police होती है लेकिं browns के उपर थोड़ा हलका हाथ होता है क्य अगलिया